नेपाल को सबे भन्दार फुलू चाड दसें हो। दसें भन्ने बित्तिकै ती का जमरा र पींग को यादाउं छा। उहीले को समार्ज मां काठ का पींग हरू अत्यादिक रुप मां रहे का हुं थे। दसें मां मिठो खाने कुरा खायरा पींग खेलनुको मज्जाने बेगलेई थियो। दसें आउन लागदा काठ हरू जोह गरेरा एस प्रकार को पींग बनावने गर्द थे। एक बर्षमा एक पतक धर्ती छोड़नु पर्द छा। एस भनाई लाई आत्मसात गरेरा मानी शरू पींग खेलना तचाड मचाड उन्थे। तर आज भूली समय बदलियेको छा। विज्ज्ञान प्रवितिको विकास संसंगाई पुराना पुराना कुराहरू हराउने क्रम जारी रहेको देखिन छा। येसे को उधारन सोरूप आमिले काटको पीं लाई पने लिन सकत छम। पीं खेलने को जमात पने कम हुदाई गय को देखिन छा। संचार को विकास र बैदेशिक रोजगार का कारन आज भुली युवाहरू गाउमा कम हुन थाले को देखिन छा। परिनाम सोरूप पीं खेलने को संचा कम हुदाई गय को देखिन छा। गाउं घर मा ब्रिद्द ब्रिद्द र बालवाली का मात्रे देखिन थाले का छन। अईले नत गाउमा पीं बन छन। नत दस्चां को रंग रोहन्ने रहेको देखिन छा। विले गाउं मां भावियो खोजने चलन थियो तेती बेला भावियो जुह गरेरा पिंग बनावने गरीन थियो अईले को समय मां भने वाईदेशिक रोजगार मां गवाय पछे युवाहरू उताई तीर रमावने गरनाले नेपाली सस्कृती बिडशे को होकी भन में भान पर्न गवाय को देखिन छा जे होस पिंग सस्कृती ले हमरो जिवन तता परदान गरनी हुदा इसता प्रकार को सस्कृती को जगेरना गरनी हमीं सप्पई को दायुत्तो हो नमस्ते मा सुरेश तांता का आज अनुती नगरपाली का को वड़ा नमर दस इस्तीत मकईटार में यो पीं यहना आको छो रह यो पीं दसाई जब आऊंचा मेरे एक पटक यो दखरती छोल्नू परचा वाले को राऊंचा जिसकारों पीं नेपाली समाज मा एक्डमे लोग प्रिय रहे को छा हो रह यो पीं यह रिसका को लागि आज अनुती नगरपाली कामें नमर द्रह जिल्ला का विवड़नम स्थान बाठो करी तस तेते मानी स्धाना देरी तैतने था में आनि नो घरी रहे का छान झाल, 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 झाल.